सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि एक फोल्डर मैंने बनाया, शिफ्ट राइट क्लिक करके ओपन विद कोड यहाँ पर लिखूंगा, मतलब क्लिक करूंगा और यहाँ पर मेन डॉट पी वाई के नाम से एक फाइल बनाऊंगा। आप लोग इंश्योर ये करना कि आपका Python इंस्टॉल्ड है। अगर आप लोगों का Python इंस्टॉल्ड नहीं है तो आप लोग Python डॉट ओ आर जी से डाउनलोड कर लेना, और अगर आप लोगों का वी एस कोड इंस्टॉल्ड नहीं है तो आप लोग यहाँ से वी एस कोड को इंस्टॉल कर लेना। मैं जल्दी से यहाँ पर कमांड पैलेट में जाकर स्क्रीन कास्ट मोड को टॉगल करूँगा ताकि मैं कौन सी की दबा रहा हूँ आप लोगों को पता रहे। टिक टैक टो को बनाने के लिए मैं किसी भी पैकेज का फिलहाल के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर लिखूंगा if underscore underscore name underscore underscore equals to equals to underscore underscore main underscore underscore. ये क्या चीज़ है मैं आप लोग को बताता हूँ। इससे क्या होता है ना कि जब भी आप लोग अपने Python प्रोग्राम को रन कर रहे हैं तो आप लोग इंश्योर कर सकते हैं कि जब इंपोर्ट हो रहा है आपका ये वाला प्रोग्राम तो उसके सिर्फ फंक्शन इंपोर्ट हो रहे हैं, कोड एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन है ये क्या चीज़ है तो ये नहीं लिखोगे तब भी काम हो जाएगा, आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ, ठीक है। कुछ यूटिलिटी फंक्शंस बनाऊंगा मैं। अभी यहाँ पर मैं यहाँ पर प्रिंट कर दूंगा simply welcome to tic tac toe, ठीक है, और सेव करूंगा। और यहाँ पर आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि कुछ मेथड्स बनाऊंगा। एक मेथड मैं बनाऊंगा प्रिंट बोर्ड, जो कि बोर्ड को प्रिंट करेगा, ठीक है। बोर्ड को मैं यहाँ पर प्रिंट करूंगा और यहाँ पर मैं दो लिस्ट बनाऊंगा, ठीक है। एक होगी एक्स स्टेट और एक होगी ज़ीरो स्टेट, ठीक है। अगर आप लोगों को नहीं पता एक्स ज़ीरो क्या होता है, ऐसा ऐसा हो ही नहीं सकता पहली बात तो, और अगर नहीं पता तो बता दूं, एक्स ज़ीरो आपका चिड़िया कांटा होता है, ठीक है, और इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं टिक टैक टो, ठीक है। तो टिक टैक टो अगर आपको नहीं पता तो देखो, मान लो मैंने यहाँ पर एक्स लगाया, इसने यहाँ पर ज़ीरो लगाया, मान लो मैंने यहाँ पर एक्स लगाया, इसने यहाँ पर ज़ीरो लगाया, फिर मैंने यहाँ पर एक्स लगाया, मैंने इसको फंसा लिया और मैं जो है जीत गया, ठीक है। तो यार मुझे हराना थोड़ा मुश्किल रहता है इस गेम में, लेकिन मैं बस आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ टिक टैक टो क्या होता है। तो हमें कुछ इसी तरह का सिस्टम बनाना है Python कंसोल के अंदर। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ एक्स स्टेट मेरी क्या होगी। तो मैं यहाँ पर बेसिकली क्या कर रहा हूँ कि जो मेरा बोर्ड है उसको कुछ इस तरह से नंबर कर रहा हूँ, zero one two three four five six seven eight. तो ज़ीरो से लेके एट तक मैं यहाँ पर जो है अपनी एक्स की स्टेट को लिखूंगा। तो ज़ीरो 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 और ज़ीरो और ज़ीरो, ठीक है। कितने ज़ीरो हो गए? तीन चार पाँच छः सात आठ। मुझे यहाँ पर आठ ज़ीरो चाहिए, ठीक है। इसको मैं कॉपी करके यहाँ पर लेकर आऊँगा और मेरे पास आठ ज़ीरो, मैं वाई स्टेट नहीं, मैं जेड स्टेट करूँगा, एक्स और ज़ीरो, ठीक है। अभी अपने प्रोग्राम को चलाकर मैं देखना चाहता हूँ कि सब कुछ ठीक है कि नहीं। ये क्या कह रहा है मेरे से, इन लाइन फोर, ओके। तो मुझे यहाँ पर पास लिखना पड़ेगा। जब भी आप किसी Python फंक्शन का नाम लिखते हैं सिर्फ, और आप ये नहीं लिखते हैं कि उसके अंदर का लॉजिक लिखते नहीं है, मतलब तब आप लोग पास लिख दिया करो, उससे क्या होगा कि आपका जो प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर प्रिंट बोर्ड के अंदर मैं कुछ करूँगा और आपको दिखाऊंगा मैं क्या करूँगा। तो मैंने एक्स स्टेट और जेड स्टेट यहाँ पर बना दिए, ठीक है। सबसे पहला टर्न किसका आएगा, turn is equal to one, ठीक है। मैं यहाँ पर एक कमेंट डालूंगा one for X and zero for ज़ीरो, ठीक है। मैं ज़ीरो को ओ लिख रहा हूँ, ठीक है। तो वन की वैल्यू जो है, सॉरी टर्न की वैल्यू जो है वो वन होगी जब एक्स की चांस होगी और ज़ीरो होगी जब ज़ीरो की चांस होगी, ठीक है। तो टर्न की वैल्यू वन है एक्स के लिए और ज़ीरो है ओ के लिए, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिखा welcome to tic tac toe और जो सबसे पहली चांस होगी वो एक्स की होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा एक्सेस चांस, ठीक है। और यहाँ पर होगा क्या अब कि एक्स की चांस आएगी और एक्स की जब चांस आएगी तो वो ज़ीरो से लेकर सेवन तक बताएगा कि कहाँ से कहाँ तक वो जो है आ, चलना चाहता है, ठीक है। लेकिन उसके लिए हम करेंगे प्रिंट बोर्ड। अब प्रिंट बोर्ड में ना मैं क्या करूँगा आप लोग देखना, मैं यहाँ पर करूँगा प्रिंट और एक एफ स्ट्रिंग का इस्तेमाल करूँगा और आप लोगों को दिखाता हूँ मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ। मैं बेसिकली यहाँ पर बिल्कुल वही चीज़ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि एक्स ज़ीरो में होती है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा ज़ीरो और यहाँ पर लिखूँगा वन और यहाँ पर लिखूँगा टू, ठीक है, कुछ इस तरह से स्पेसेस देके, ठीक है। और ऑटोमेटिकली आपको बताइए कि Python में प्रिंट जो है वो ऑटोमेटिकली एक न्यू लाइन दे देता है, थ्री फोर फाइव फिर यहाँ पर करूँगा और इसके बाद सिक्स सेवन एट यहाँ पर कर दूंगा, ठीक है। तो zero one two three four five six seven eight यहाँ पर हमने कर दिया, पास लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मैं अभी इस स्टेट में प्रोग्राम को रन करूँ तो ये कुछ इस तरह से रन हो रहा है, ठीक है। लेकिन कितना बढ़िया होता अगर हम कुछ इस तरह की चीज़ भी रखते, ठीक है, कैसी dash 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 dash, तो थोड़ा सा अच्छा लगता, ठीक है। I don't know, देखते हैं, ठीक है। तो अगर मैं कुछ इस तरह से करूँ, अपने बोर्ड को बनाऊँ तो थोड़ा सा बेटर लग रहा है, हाँ थोड़ा सा बेटर ज़रूर लग रहा है। और अगर मैं यहाँ पर भी पाइप लगा दूँ ना तो थोड़ा और बेटर शायद लगे, ठीक है। मैं बस ट्राई कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल भी कुछ प्लान करके नहीं आया हूँ। और हाँ यार ये थोड़ा सा बेटर लग रहा है अभी। तो मैं क्या करूँगा कि ये जो चीज़ है ये यहाँ पे भी लगाऊंगा और यहाँ पे भी लगाऊंगा, और अभी मैं अगर प्रिंट करूँगा तो मेरा बोर्ड कुछ ऐसा दिख रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा आप लोग देखना, मैं जो प्रिंट बोर्ड है उसको मैं डालने वाला हूँ एक वाइल लूप के अंदर, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा वाइल ट्रू, और वाइल ट्रू जो है ना बहुत ध्यान से इस्तेमाल करना होता है, तो आपको भी पता होगा बहुत जिम्मेदारी का काम होता है। तो अभी के लिए तो मैं एंड में जो है ब्रेक कर दूंगा, ठीक है, ताकि ये ब्रेक हो ही जाए एक बार रन होके। लेकिन अगर मेरी जो टर्न है, ठीक है, अगर मेरी जो टर्न है वो equals to equals to one होगी तब एक्स की चांस होगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। और ऐसे में मैं क्या करूँगा, ऐसे में मैं वैल्यू इज इक्वल टू लिखूंगा input please enter a value, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा प्लीज़ एंटर अ वैल्यू। अब यहाँ पर क्या होगा, अगर टर्न इक्वल्स टू वन नहीं है तब मैं क्या करूँगा, तब इसका मतलब ज़ीरो की चांस है, ठीक है। और तब भी मैं ज़ीरो से एक वैल्यू प्रिंट करवाऊंगा, ठीक है। अब जो भी वैल्यू ज़ीरो ने प्रिंट करी है, मैं जेड स्टेट की उस वैल्यू को वन कर दूंगा, ठीक है। और सेम चीज़ मैं यहाँ पर करूँगा, लेकिन जब x की बारी होगी तब मैं यहाँ पर x state value is equal to one करूँगा, क्योंकि मैं x की स्टेट को चेंज करूँगा और यहाँ पर z state, z की स्टेट को चेंज करूँगा। और मैं एक चीज़ और करूँगा कि जो बोर्ड है ना उसको यहाँ प्रिंट करूँगा, ना कि ऊपर। एक बार बस चला के देखता हूँ, ठीक है। प्लीज़ एंटर अ वैल्यू, मान लो मैंने वन लिखा और यहाँ पर ये कह रहा है list indices must be integers not S T R. Okay, तो हम क्या करेंगे, इंट ऑफ इनपुट करेंगे। अब आप लोग सोच रहे हो ये चल क्या रहा है यहाँ पर। जो इनपुट होता है ना, अगर आपने मान लो इनपुट फंक्शन का इस्तेमाल किया Python के अंदर, तो एक दिक्कत कह लो या फिर आप कैविएट कह लो कि आपका जो आउटपुट है यानी कि वैल्यू के अंदर जो भी आउटपुट आएगा वो स्ट्रिंग के तौर पे आएगा, तो मुझे उसको टाइप कास्ट करना पड़ेगा इंटीजर में, यानी कि इंटीजर बनाना पड़ेगा उसको, तो तभी मैं यूज़ कर पाऊँगा उसको एज एन इंडेक्स, क्योंकि इंडेक्स हमेशा इंटीजर होती है, ठीक है। तो ये काम मैंने कर लिया। अभी तक तो आपको यार एकदम क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा कि कर क्या रहा हूँ यहाँ पर मैं। तो बढ़िया यार, अभी तक मैंने बहुत बढ़िया काम कर दिया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो मेरा प्रिंट बोर्ड है ना, वो मेरी एक तो एक्स स्टेट को ले और जेड स्टेट को भी ले, ठीक है, इन दोनों को ले। और मैं यहाँ पर एक्स स्टेट और जेड स्टेट को ले लूँगा और उसके हिसाब से अपने बोर्ड को प्रिंट करूँगा, ठीक है। अब आप लोग देखना यहाँ पर क्या होगा। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि अगर जो मेरी एक्स स्टेट है, ठीक है, अगर मेरी एक्स स्टेट है उसका जो ज़ीरो है वो यहाँ पर मान लो ज़ीरो है, ठीक है, तब तो मैं यहाँ पर ज़ीरो प्रिंट करूँगा, वरना मैं वन प्रिंट करूँगा। मैं आपको बताता हूँ इसका क्या मतलब है। आ, मैं इसकी एक कॉपी बनाता हूँ और आप लोगों को इस चीज़ को समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लो मेरा ये कुछ इस तरह से प्रिंट हो रहा है, ठीक है। मैं एक चीज़ और करूँगा ज़रा, यहाँ पर बैक स्पेस, यहाँ पर भी बैक स्पेस। और अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि यहाँ पर देखो zero one two three four five six seven eight इस तरह से प्रिंट हो रहा है। अगर मान लो फोर पे किसी ने एक्स लगा दिया तो वो ऐसे प्रिंट होना चाहिए बोर्ड मेरा। मान लो सेवन पे जीरो लगा दिया तो ऐसे प्रिंट होना चाहिए मेरा बोर्ड, ठीक है, समझ लो आप लोग। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर या तो जीरो प्रिंट करूँगा, लेकिन अगर यहाँ पर एक्स और जीरो है तो उसको मैं प्रिंट करूँगा, ठीक है। तब आप लोग देखना कि मैं यहाँ पर क्या करूँगा, या तो मैं यहाँ पर एफ स्ट्रिंग के अंदर एक एक्सप्रेशन लगा दूंगा। मैं यहाँ पर सिंपली ये कहूँगा कि यार देखो, अगर जो मेरा एक्स स्टेट है उसका जो ज़ीरो है वो equal to equal to zero है, ठीक है, अगर उसकी वैल्यू ज़ीरो है तब तो यार यहाँ पर वन प्रिंट हो जाए, ठीक है, तब तो यार यहाँ पर वन प्रिंट हो जाए। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो क्या होना चाहिए यहाँ पर प्रिंट, आ, उसके बाद हम जेड स्टेट को चेक करेंगे, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ ये मैंने किया क्या, ठीक है। इसके बाद हम जेड स्टेट को चेक करेंगे, हम कहेंगे अगर Z state zero equal to equal to zero है तब क्या होना चाहिए, तब यहाँ पर आ, यहाँ पर ज़ीरो होना चाहिए, सॉरी not one. और मैं आपको ये चीज़ एक बार और समझाऊंगा, ठीक है। अगर जेड स्टेट ज़ीरो वन है यानी कि ज़ीरो नहीं है, तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आ, लगा देंगे, सॉरी यहाँ पर एक्स होगा यार, एक्स होगा यहाँ पर, ठीक है। और कुछ इस तरह से मैं एक्स यहाँ पर रखूँगा। और अगर जेड स्टेट ज़ीरो मेरा वन है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं ज़ीरो रखूँगा, वरना मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये रख दूंगा। अभी मैं इसको रन करके देखता हूँ और ये कह रहा है इनवैलिड सिंटेक्स। तो यार ये सिंटेक्स जो है काम करता नहीं है टर्नरी ऑपरेटर Python के अंदर। तो यार टर्नरी ऑपरेटर का सिंटेक्स जो होता है Python के अंदर वो कुछ इस तरह से होता है कि मैं कहूँगा one if one else zero, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो आउटपुट है वो वन आएगा। मैं इसको इलेवन कर देता हूँ, eleven if one else zero, ठीक है। तो होगा क्या कि अगर ये चीज़ ट्रू होगी तो ये प्रिंट होगा, वरना ये प्रिंट होगा, ठीक है। मान लो मैं इसको टू टू कर देता हूँ और यहाँ पर इफ़ ज़ीरो कर देता हूँ तो देखो टू टू ज़ीरो प्रिंट हो रहा है। तो मुझे इस तरह के सिंटेक्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा X if X if X state else else ये, ठीक है। और यहाँ पर भी मैं यही करूँगा ज़ीरो, मुझे पता है मैंने बहुत ज़्यादा अजीब कर दिया सिंटेक्स को, if Z state is zero else zero, ठीक है। Let us see if this works, ठीक है। Let see if this works. मैं यहाँ पर एग्जिट कर दूंगा, एग्जिट एक फंक्शन होता है, रन करूंगा इसको और हाँ यार ये चीज़ काम कर रही है, ठीक है। अब एक्स की चांस है मैं वन करूंगा यहाँ पर, और अगर मैं ये ब्रेक को हटाऊँ अभी यहाँ से, मैंने कुछ इस तरह से कर दिया, प्लीज़ एंटर वैल्यू, मान लो मैं यहाँ पर ज़ीरो करता हूँ, ज़ीरो करता हूँ, एंटर एंटर मारता हूँ तो देखो यहाँ पर एक्स लग गया, देख रहे हो यहाँ पर एक्स लग गया। तो यार ये चीज़ तो काम कर रही है, कंट्रोल सी से मैं इसको इंटरप्ट कर दूंगा और ये चीज़ तो काम कर रही है, लेकिन मुझे ये चीज़, ये वाला जो एक्सप्रेशन है ये लगाना है सब के लिए और ये मेरे लिए थोड़ा सा पेन होने वाला है। तो यार आप एक काम करो, ठीक है, आप एक काम करो कि यहाँ पर कुछ इस तरह से आप लोग लिख सकते हो, मैं बताता हूँ आपको क्या लिख सकते हो, ज़ीरो इज़ इक्वल टू ये, ठीक है। फिर आप लिख सकते हो वन इज़ इक्वल टू, मुझे पता है ये वेरिएबल बनाना भी थोड़ा सा पेन है लेकिन थोड़ा सा रीडेबल हो जाएगा कोड, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपली इसके अंदर ज़ीरो लिख दूंगा, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पर एफ स्ट्रिंग लगा के मैं वन लिख दूंगा, यहाँ पर एफ स्ट्रिंग लगा के मैं टू लिख दूंगा, ठीक है, यहाँ पर एफ स्ट्रिंग लगा के मैं थ्री लिख दूंगा, ठीक है। और देखते हैं ये चीज़ काम करती है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जहाँ पर मुझे वन लिखना है वहाँ पर मैं यहाँ पर वन करूँगा सबसे पहले, तो यहाँ पर वन करूँगा और यहाँ पर वन करूँगा, ठीक है। समझ रहे हो ना आप लोग क्या है ये, ठीक है। तीन जगह मुझे करना है, यहाँ पर मैं टू करूँगा, यहाँ पर टू करूँगा, यहाँ पर टू करूँगा, ठीक है, और यहाँ पर तो टू करूँगा ही। सेम चीज़ मैं थ्री के साथ करूँगा, ठीक है, और सेम चीज़ मैं फोर के साथ करूँगा, सेम चीज़ मैं फाइव के साथ करूँगा, और यहाँ पर तीन जगह मैंने चेंज कर दिया, और ये चीज़ मैं फोर के साथ भी करूँगा, फोर फोर फोर, और मुझे जाना पड़ेगा ऑल द वे टिल कहाँ तक जाना पड़ेगा, एट नहीं सेवन, ज़ीरो से स्टार्ट हो रही है इंडेक्स, याद रखना, ठीक है। फोर, अब इसके बाद फाइव, ठीक है। तो इस तरह से फाइव, इस तरह से फाइव यहाँ पर आएगा, यहाँ पर फाइव आएगा, ठीक है। कंट्रोल डी करूँगा, सिक्स, ठीक है, यहाँ पर सिक्स आएगा, यहाँ पर सिक्स आएगा, यहाँ पर सिक्स आएगा, ठीक है। फिर इसके बाद सेवन, यहाँ पर सेवन आएगा, ठीक है, यहाँ पर सेवन आएगा, यहाँ पर सेवन आएगा, दैट्स अबाउट इट, ठीक है।
सेव करूँगा इसको यहाँ पर फोर, यहाँ पर फाइव, ठीक है। I hope मैंने कोई गलती ना करी हो। वैसे आप लोगों को रिकमेंड करूँगा पहले एक दो के लिए चेक कर लिया करो, उसके बाद लगाया करो। इतना मैंने गलती अगर कर दी ना कहीं पे भी तो मुझे बहुत भारी पड़ेगी, सब जगह चेंज करना पड़ेगा मुझे, तो इसलिए एक बार पहले चेक कर लिया करो, उसके बाद देखा करो। अभी मैं इसको रन करता हूँ प्रोग्राम को, तो देखो एट इज़ नॉट डिफाइंड, ऐसा क्यों हुआ? Six seven eight zero one two three four five six seven eight, oh sorry मुझे एट तक बनाना पड़ेगा यार, एट तक, क्योंकि नौ बॉक्सेज हैं, जीरो से स्टार्ट हो रही है इंडेक्स, तो एट तक बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पर एट भी लिखना होगा, ठीक है। चलो जी बढ़िया, A I G H T eight होता है, रन करते हैं। और ये कह रहा है list index out of range, ऐसा क्यों हुआ? ज़ीरो एफ जेड एट, अच्छा यहाँ पर मैंने एक कम बनाया, मुझे नौ बनानी थी, ठीक है, मैंने आठ बना दी, कोई बात नहीं। अब देखो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से दिखा रहा है, क्या ये एफ स्ट्रिंग काम नहीं कर रही है, ऐसा क्यों हुआ? ज़ीरो वन टू थ्री यहाँ पर ओके। तो एक चीज़, एक चीज़ मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि ये वाले जो एक्सप्रेशन वाले ये है ना, इनको आप हटा दो, ठीक है, ये हटा दो, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। दिखाता हूँ मैं आप लोग को, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, वरना क्या हो रहा है ना कि एक सेट बन जा रहा है, ठीक है, वो हमें नहीं चाहिए। आ, अभी मैं इसको अगर रन करूँ तो ये मुझे कुछ इस तरह से दिखा रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। एक्स की चांस है, मान लो एक्स खेलना चाहता है टू पर, ठीक है, एंटर। अब देखो टू पर एक्स लग गया। अब किसकी चांस है? अभी भी एक्स की चांस है। अरे नहीं यार, अब तो जीरो की चांस आनी चाहिए ना, एक बार एक्स ने खेल लिया तो। तो हम क्या करेंगे कि एक आइट्रेशन जब हमारी हो जाएगी, यानी कि एक्स की चांस जब खत्म हो जाएगी, तब हम क्या करेंगे, chance is equal to chance minus one, नहीं आ, क्या होना चाहिए, chance is equal to chance not of chance, ठीक है, chance is equal to not of chance. और अगर मैं ऐसा करूँ, ये कह रहा है कि यार नॉट कुछ नहीं होता है Python के अंदर, ऐसा क्या आ, ये होता है क्या? नहीं यार, लेकिन फिर ये बूलियन रिटर्न करेगा, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पर नॉट ऑफ वन कर दिया तो ये फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। तो मुझे क्या कर देना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए वन का ज़ीरो, ज़ीरो का वन बनाने के लिए, तो मैं यहाँ पर चांस लिखता हूँ। सबसे पहले मैंने चांस लिखा है, चेस लिखा है, टर्न लिखा है यार, ठीक है, कोई बात नहीं, टर्न लिखा है। Turn is equal to turn percent one, percent one, क्या परसेंट वन करने से वन परसेंट वन क्या होता है, ज़ीरो होता है, और one percent zero percent one क्या होता है, ज़ीरो परसेंट वन ज़ीरो होता है। तो परसेंट वन करने से आ, नहीं यार, परसेंट वन करने से भी काम नहीं हो रहा है। तो यार बहुत ही सिंपल सी एक चीज़ मैं कर सकता हूँ शायद, हंसना मत, क्या ये काम करेगा? टर्न is equal to zero है अगर, तो वन माइनस टर्न वन हो जाएगा, ठीक है, वन माइनस टर्न वन हो जाएगा, ठीक है, और turn is equal to one है तो वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ काम करेगी, ठीक है।
नहीं करी गलती यार मैंने, ठीक है, ये चीज़ काम करेगी। वैसे सी लैंग्वेज में क्या होता है ना कि मैं is equal to not off कर देता हूँ तो फॉल्स अपने आप ज़ीरो हो जाता है। यहाँ पे वो चीज़ मैं कर नहीं पा रहा हूँ, कोई बात नहीं, टर्न हमारे यहाँ पे रिवर्स हो गया। एक चीज़ और जो मुझे यहाँ पर करनी है वो ये है कि मुझे कोलन लगाकर एक स्पेस देनी है, क्योंकि थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था। एल्स क्या होगा, ज़ीरो की चांस होगी, ठीक है, तो हम इस तरह से कर देंगे। और अभी इसको रन करके देखते हैं, ठीक है, मैंने एग्जिट नहीं किया था। अब यहाँ पर मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि किस तरह से, मान लो एक्स ने चला यहाँ पर, ठीक है, ज़ीरो, मान लो ज़ीरो ने चल दिया एट पर, ठीक है, तो ये देखो ये ज़ीरो यहाँ पर आ गया। फिर मान लो एक्स ने चल दिया थ्री पर, ठीक है, तो एक्स यहाँ पर आ गया। मान लो ज़ीरो ने चल दिया फोर पर, ठीक है, तो ये यहाँ पर आ गया। अब मान लो एक्स ने चल दिया सिक्स पर, क्योंकि उसका बन रहा है, लेकिन ज़ीरो की चांस क्यों दिखा रहा है ये, यहाँ पर तो विजेता डिक्लेयर कर देना चाहिए ना इसको, एक्स को, तो वो चीज़ अब करते हैं, ठीक है। एक्स अभी तक विजेता डबल डिक्लेयर नहीं हुआ है, ठीक है, तो हम एक चेक विन नाम से फंक्शन बनाएंगे, डेफ चेक विन, ठीक है, और इसको देंगे हम एक्स स्टेट और जेड स्टेट, ठीक है। और बहुत ही सिंपल सी चीज़ करूँगा यहाँ पर, ठीक है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ करूँगा, और वो ये है कि मैं सम करूँगा, मैं कहूँगा इफ सम ऑफ, ठीक है, और यहाँ पर लिखूँगा I, if sum of I equals to equals to three, return कर दो वन, ठीक है, कुछ इस तरह से करूँगा, ठीक है। और मैं आपको दिखाता हूँ क्या है ये, मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ x wins is equal to, अब एक्स कब कब जीतेगा, जब आएगी हमारी ज़ीरो वन टू पर, ठीक है, ज़ीरो वन टू तीनों पर एक्स हो जाए, ठीक है, और थ्री फोर फाइव तीनों में एक्स हो जाए, ठीक है, या फिर सिक्स सेवन एट तीनों में एक्स हो जाए, ठीक है। ये तो एक केस हो गया। अगला केस क्या होगा, ज़ीरो थ्री और सिक्स, यहाँ पर देखो ज़ीरो थ्री और सिक्स ऐसे करके बन जाए अगर, तो ज़ीरो थ्री और सिक्स, और उसी के साथ साथ वन फोर सेवन, अगर बोर्ड में वन फोर सेवन में तीनों जगह एक्स आ जाए तब भी एक्स जीतेगा, और टू फाइव और एट यहाँ पर भी एक्स जीतेगा, ठीक है, जीतेगा ना। लेकिन दो और केसेस हैं जिसमें एक्स जीत जाएगा, और वो है डायगनली ज़ीरो फोर और एट, ज़ीरो फोर और एट, और एक और जो पॉसिबिलिटी एक्स के जीतने की वो है टू फोर और सिक्स, टू फोर और सिक्स, ठीक है, टू फोर और सिक्स है। अब यहाँ पर आप लोग देखना मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर आइट्रेट करूँगा फॉर, मैं लिखूँगा फॉर विन इन, और यहाँ पर मैं लिखूँगा एक्स विन्स, ठीक है। तो मेरे पास क्या होगा, एक लिस्ट आ जाएगी। अब मैं क्या करूँगा, अगर इन तीन का जो सम है, अब अगर सम ऑफ मैं यहाँ पर लिखूँगा विन ज़ीरो, win one और विन टू, ठीक है। जैसे मान लो ये वाली चीज़ है, तो हम क्या करेंगे कि सम ऑफ, नहीं यार विन ज़ीरो नहीं, sorry, X state, X state zero, X state win zero, ठीक है, X state win zero, X state win one और एक्स स्टेट विन टू, ठीक है। कुछ इस तरह से करना पड़ेगा। समझ लो मैंने क्या किया यहाँ पर, आप लोगों को बताता हूँ अभी क्या किया। तो देखो एक्स स्टेट मान लो मेरी ये है, ठीक है, ये पूरी एक्स स्टेट है। अब एक्स स्टेट पूरा एरे है जिसमें ज़ीरो और वन है मेरे, जहाँ जहाँ पर एक्स है, जहाँ जहाँ पर, अ, ज़ीरो है, ठीक है। अब मान लो कि X state zero plus X state one plus X state two is equal to three आ रहा है, ठीक है, तब इसका मतलब एक्स जीत चुका है, ठीक है, तो रिटर्न वन कर दो। और सेम चीज़ मैं ना इसको एक्स विंस नहीं करूँगा, इसको विंस कर दूंगा, ठीक है, सिंपली विंस कर दूंगा। और मैं एक चीज़ और करूँगा, यही चीज़ मैं चेक करूँगा किसके लिए, ये चीज़ मैं चेक करूँगा हमारे, अ, जेड स्टेट के लिए, ठीक है। अब जेड भी तो जीत सकता है कभी भी, तो ये चीज़ मैं जेड स्टेट के लिए भी चेक करूँगा, ठीक है। अगर जेड जीत गया तो रिटर्न ज़ीरो, और अगर कोई भी नहीं जीता, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, return minus one, return minus one. तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर चेक विन, एक बार मैंने इसको चला दिया, एक बार टर्न हो गया तो मैं चेक विन करूँगा और इसको दूंगा एक्स स्टेट और जेड स्टेट, ठीक है, एक्स स्टेट और जेड स्टेट। और मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि if check win is not equal to minus one, तब क्या करें आप, आप ब्रेक कर दें, ठीक है, आप ब्रेक कर दें। और ये मैंने जैसे ही किया, मैं यहाँ पर विजेता भी घोषित करूँगा ऑब्वियसली, जब ये हो रहा है तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा ज़ीरो वन द मैच, ठीक है, और प्रिंट एफ नहीं, प्रिंट सी लैंग्वेज नहीं है, और यहाँ पर एक्स कर दूंगा मैं, ठीक है। अगर एक्स जीता तो X won the game announce करेंगे। आ, इसको मैंने, ओप्स, मैंने यहाँ पर यार सी लैंग्वेज का सिंटेक्स क्यों लिख दिया, एक्चुअली आजकल थोड़े सी लैंग्वेज में ज़्यादा कोडिंग चल रही है, इसकी वजह से दिमाग में बैठा हुआ है। मान लो एक्स का चांस ज़ीरो है, ठीक है, ये क्या हुआ, sum takes two arguments three given, तो मैं यार सम फंक्शन को ओवरराइट कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, डेफ सम लिख रहा हूँ ए बी सी, ठीक है, और return A plus B plus C, ठीक है। अब रन करता हूँ इसको, ठीक है। मान लो टू पर खेल दिया एक्स ने, ठीक है, ये क्या हुआ, एक्स ने टू पर खेला तो ये ब्रेक क्यों हो गया यार, एक्स ने टू पर प्लीज़ एंटर वैल्यू टू, इसके बाद ये ब्रेक हो गया, ऐसा क्यों हुआ यार, मैंने तो वाइल ट्रू लिखा था। तो अगर कोई भी जीतता है तो ये रिटर्न वन करेगा, वरना ये रिटर्न ज़ीरो करेगा, ठीक है, और वरना रिटर्न माइनस वन करेगा, ठीक है। अगर माइनस वन नहीं है, check win is not equals to minus one, मैं एक काम करता हूँ यार, यहाँ पर प्रिंट लिख के मैच ओवर प्रिंट करा देता हूँ और मैं इसको भी रन करता हूँ। मान लो वन में प्रिंट किया है तो मैच ओवर, ऐसा क्यों? चेक विन माइनस वन क्यों रिटर्न कर रहा है? ओके तो मुझे चेक विन, मुझे सी विन नाम का एक वेरिएबल बनाना है, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब मैं करूँगा तो ये चलेगा, ठीक है। ज़ीरो किया मैंने, देखो एक्स यहाँ पर आ गया, ठीक है। मान लो अब ज़ीरो की चांस है तो मैं यहाँ पर वन लिख दूंगा तो देखो यहाँ पर ज़ीरो आ गया, ठीक है। अब एक्स की चांस है, मैं ज़रा बड़ा कर देता हूँ इसको, ठीक है। आ, अब किसकी चांस है? अब चांस है हमारी एक्स की, एक्स की चांस है, ठीक है। तो एक्स कोशिश करेगा जीतने की, एट पर मारेगा, ठीक है। एट पर मारा एक्स ने, देखो यहाँ पर आ गया, यहाँ पर एक्स आना चाहिए था यार, आया क्यों नहीं? ये तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मान लो एट पर, मान लो सेवन पर ज़ीरो मारना चाहता है, लेकिन एट पर एक्स ने क्यों नहीं मारा यार, ये मुझे समझ नहीं आया। जब मैंने एट लिखा यहाँ पर प्लीज़ एंटर वैल्यू एट, तो यहाँ पर यहाँ आना चाहिए था ना एक्स को, आया क्यों नहीं? तो क्या यहाँ पर कोई दिक्कत है? Zero if set state eight else, okay, तो यहाँ पर देखो एक गलती है, ठीक है, ये गलती मैंने कर रखी थी प्रोग्राम में। अब प्रोग्राम ठीक है क्या? Zero one two three four five six seven eight, zero one two three four five six seven eight, zero one two three four, सही है, अब सही है। नहीं यार, एक बार होती है गलती, बस बार बार थोड़ा ना होती है कोई। अब देखो, अब अब मैच खेलते हैं, अब मज़ा आएगा, ठीक है। सबसे पहले एक्स की चांस है सिक्स पर करा एक्स ने, ठीक है, एक्स ने सिक्स पर करा। अब जीरो की चांस है, जीरो ने टू पर कर दिया, ठीक है। अब एक्स की चांस है, एक्स ने जीरो पे कर दिया, ठीक है, यानी कि यहाँ पर। अब जीरो की चांस है वो बनाने की सोच रहा है, उसने देखा नहीं कि थ्री पर भी एक्स कर देगा, उसने गलती से कर दिया फाइव पर, ठीक है। लेकिन एक्स था शातिर, एक्स ने क्या किया, थ्री पर करके बना लिया और एक्स वॉन द मैच. देख रहे हो, X won the match, X जीत गया, ठीक है। तो ये था हमारा tic tac toe Python के अंदर। अगर आप लोग इसको रीस्टार्ट करवाना चाहते हैं गेम को, तो आप रीस्टार्ट भी करवा सकते हो इस गेम को, मतलब सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। आई होप कि मज़ा आया आप सभी को इस छोटे से Python प्रोजेक्ट में। अगर आप लोगों को Python का कोर्स करना है तो मैंने एक पूरा कोर्स बना रखा है और उसको आप लोग ज़रूर एक्सेस करना। यहाँ पर अगर आप लोग सर्च करोगे Python विद नोट्स चैनल पर आकर तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर ये देख सकते हो कोर्स। कुछ प्रोजेक्ट्स ये वाली Playlist में भी हैं। अगर आप लोगों को एक ब्रांड न्यू Python ट्यूटोरियल चाहिए जिसमें कि मैं स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप लोगों को पूरा Python सिखाऊं, मुझे ज़रूर बताओ यार नीचे कमेंट में, ठीक है, क्योंकि एक लिमिटेड चीज़ें ही मैं कर सकता हूँ। मैं एकदम प्रायोरिटाइज कर दूंगा उसको अगर आप लोगों ने कमेंट किया कि यार हमें एक 2022 का लेटेस्ट Python 3.10.4 जो भी लेटेस्ट वर्जन चल रहा है, ठीक है। वैसे वर्जन तो थोड़े बहुत चेंज होते रहते हैं आगे पीछे, लेकिन अभी के हिसाब से जो लेटेस्ट चीज़ें हैं मार्केट में, जो जो चीज़ें आई हैं उसके हिसाब से अगर आप लोग को एक नया Python कोर्स चाहिए, मुझे नीचे कमेंट में यार जल्दी से बता दो। I would love to make it. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। ये Source Code आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, and I will see you next time.